नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दिल्ली की Arvind Kejriwal सरकार की मुश्किलें लगातार बढ़ती नजर आ रही है और अब दिल्ली के उपराज्यपाल vk saxena ने दिल्ली की aam aadmi party की सरकार के ऊपर और मुश्किलें बढ़ाती हुई नजर आ रही है, क्योंकि अब उन्होंने कड़े कदम उठा लिए हैं और ये कदम जो है जो है गेस्ट टीचर स्कैम से जुड़ा हुआ है, जिसमें घोस्ट टीचर यानी जिसका अस्तित्व ही नहीं है, जिसकी फिजिकल अटेंडेंस ही नहीं है, उसे सैलरी देने की बात निकलकर सामने आई है। क्या है आखिर ये ghost teachers scam, किस वजह से Delhi LG का एक्शन देखने के लिए मिला है, इस पे हम विस्तार से बात कर लेते हैं। दिल्ली के उपराज्यपाल vk saxena ने aam aadmi party सरकार की ओर से संचालित स्कूलों में कथित फर्जी शिक्षक घोटाले को लेकर बड़ा कदम उठाया है। Delhi LG vk saxena ने अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति में अनियमितताओं और फर्जी शिक्षकों के वेतन भुगतान में धन के गबन के आरोपों की विभागीय जांच के आदेश दिए हैं। उपराज्यपाल सचिवालय ने मुख्य सचिव को निर्देशक शिक्षा को सलाह देने के लिए कहा है कि वो अपने स्कूलों में दिल्ली सरकार द्वारा नियुक्त सभी अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति, उपस्थिति और वेतन की निकासी संबंधित जानकारी को तुरंत स्थापित करें। इस बाबत रिपोर्ट एक माह के भीतर सौंपने को कहा गया है। उपराज्यपाल सचिवालय ने मुख्य सचिव को भेजे गए नोट में कहा कि उपराज्यपाल ने पाया है कि फर्जी अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति और धन गबन के मामले गंभीर चिंता का विषय है और ये प्रधानाचार्य, उप प्रधानाचार्य, लेखा कर्मचारियों की मिलीभगत के बिना संभव नहीं हो सकता। उपराज्यपाल सक्सेना ने हाल में भ्रष्टाचार निरोधक शाखा एसीबी को दिल्ली सरकार के एक स्कूल के चार उप प्रधानाचार्यों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करने की अनुमति दी थी। इन पर फर्जी अतिथि शिक्षकों के माध्यम से कथित धन घोटाले का आरोप है। दिल्ली की aam aadmi party सरकार और उपराज्यपाल के बीच जारी तल्खी कम होने होती नहीं दिख रही। दिल्ली में कथित शराब नीति घोटाला और बस खरीद घोटाले के बाद अब सरकारी स्कूलों में गेस्ट टीचर्स की नियुक्ति भी सवालों और जांच के घेरे में आ गई है। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने Arvind Kejriwal की अगुवाई वाली aam aadmi party सरकार द्वारा संचालित स्कूलों में गेस्ट टीचर्स की नियुक्ति में अनियमितताओं और फर्जी शिक्षकों के वेतन भुगतान में धन के गबन के आरोपों को विभागीय जांच के आदेश दिए हैं। उपराज्यपाल कार्यालय के सूत्रों के अनुसार गुरुवार को ये जानकारी जो है उपलब्ध कराई गई। उपराज्यपाल सचिवालय ने मुख्य सचिव को यानी निर्देशक शिक्षा को सलाह देने के लिए कहा कि वो अपने स्कूलों में दिल्ली सरकार द्वारा नियुक्त सभी गेस्ट टीचर्स की नियुक्ति, उपस्थिति और वेतन की निकासी संबंधी जानकारियों को तुरंत सत्यापित करें। इस बाबत एक महीने के भीतर स्टेटस रिपोर्ट सौंपने को कहा गया है। उपराज्यपाल सचिवालय ने मुख्य सचिव को भेजे गए नोट में कहा कि उपराज्यपाल ने पाया है कि फर्जी अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति और धन गबन के मामले गंभीर चिंता का विषय है और ये प्रधानाचार्य, उप प्रधानाचार्य, लेखा कर्मचारियों की मिलीभगत के बिना संभव ही नहीं हो सकता। उपराज्यपाल ने हाल ही में भ्रष्टाचार निरोधक शाखा एसीबी को दिल्ली सरकार के स्कूल के चार उप प्रधानाचार्यों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करने की अनुमति दी थी। इन पर फर्जी गेस्ट टीचर्स के माध्यम से कथित धन घोटाले का भी आरोप लगा हुआ है। बता दें, इससे पहले उपराज्यपाल vk saxena ने दिल्ली परिवहन निगम यानी डीटीसी द्वारा 1000 लो फ्लोर बसों की खरीद में कथित भ्रष्टाचार की जांच के लिए CBI को शिकायत भेजने के प्रस्ताव को मंजूरी दी थी। वहीं दिल्ली की आबकारी नीति तक, तब जांच के घेरे में आ गई थी जब दिल्ली के उपराज्यपाल सक्सेना ने इसके क्रियान्वयन में कथित अनियमितताओं की CBI जांच की सिफारिश की थी। ध्यान देने वाली बात यह है कि औपचारिक मुलाकात जो Arvind Kejriwal और vk saxena के बीच हर शुक्रवार को होती है, कल यानी बृहस्पतिवार को ही कर ली गई और इसके साथ ही कल मुलाकात और आज इस मामले में जांच जांच के आदेश कहीं ना कहीं इशारा करते हैं कि ऑल इज नॉट वेल जो है Arvind Kejriwal और vk saxena के बीच में। हालांकि Sisodia ने भी इस नीति से कथित अनियमितताओं की CBI जांच की भी मांग की थी। अब ऐसे में से दिल्ली के नए एलजी नियुक्त हुए हैं तब से एक के बाद एक भ्रष्टाचार के मामले और उन पर तुरंत एक्शन लेते हुए नजर आ रहे हैं। चाहे क्लासरूम घोटाले का मामला हो, चाहे जो है शराब घोटाले का मामला हो, चाहे एक हज़ार डीटीसी बस खरीदों में घोटाले का मामला हो, और अब घोस्ट टीचर घोटाला भी सामने आ चुका है जिसमें अब जो टीचर फिजिकली उपस्थित ही नहीं थे उन सभी के वेतन को दिखाया गया है और उसे जो है इसकी सैलरी वगैरह जो कट की गई है और ये बड़े पैमाने पर किया गया है, यानी यहाँ पर भी घोटाला हुआ है। जब ये पूरा मामला सामने आया तो उसके बाद इस मामले पर लगातार प्रतिक्रिया देखने के लिए मिली। लोगों ने kejriwal पर सवाल खड़े किए कि आखिर ये कितना भ्रष्टाचार करेंगे और दिल्ली के हर उस विभाग में जिसकी ये कभी तारीफ करते हैं उस सभी विभागों में इन्होंने सिर्फ भ्रष्टाचार ही किया है। वहीं इस मामले ये मामला सामने आते ही प्रीति गांधी ने ट्वीट करके लिखा कि Delhi LG vk Saxena ने दिल्ली सरकार के स्कूलों में अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति में अनियमितताओं और गैर मौजूद या भूत अतिथि शिक्षकों को वेतन देकर धन के गबन की अतिरिक्त जांच के लिए कहा है। Arvind Kejriwal, क्या आप एक भी काम ईमानदारी से नहीं कर सकते? अब देख सकते हैं कि यहाँ पे कहा जा रहा है भूत जो है अतिथि टीचर कहा जा रहा है। रीजन इसके पीछे का यही है कि उसकी फिजिकल अपेयर, फिजिकल उपस्थिति जो है, अटेंडेंस जो है वो है ही नहीं, बट उन्हें वेतन दिया गया है, वो भी पर्टिकुलर जो एक गेस्ट टीचर्स के वेतन बनते हैं उस हिसाब से। ध्यान देने वाली बात यह है कि कई सारे गेस्ट टीचर्स को Arvind Kejriwal ने ये वादा किया था कि उनकी सरकार बनेगी तो उन्हें परमानेंट किया जाएगा, लेकिन उन्हें परमानेंट नहीं किया गया। हाल ही फिलहाल में जब भगवंत मान ने कई सारे अपने जगह अपने जो है राज्य में कई सारे टीचर्स को परमानेंट किया था तो उसकी Arvind Kejriwal ने जमकर तारीफ भी की थी और उन्होंने तारीफों के कसीदे पढ़ने के लिए ट्वीट किया था। उनके ट्वीट पर कोट करते हुए जो गेस्ट लेक्चर की एक कमेटी है उनके तरफ से ट्वीट करके कहा गया था कि Arvind Kejriwal जी आप कितने झूठे हैं, आपने एक वादा हमसे भी सात साल पहले किया था और वो वादा आपने आज तक जो है पूरा नहीं किया, एक भी गेस्ट टीचर्स को आपने जो है परमानेंट नहीं किया। आपकी ये राजनीति जो है इस पर काफ़ी ज़्यादा जो है हमें शर्म आती है कि आप जो है चुनाव जीतने से पहले जो बातें कहते हैं, जो वादे करते हैं, चुनाव जीतने के बाद उन्हें भूल जाते हैं। तो इसे लेकर भी BJP काफ़ी हमलावर नजर आई थी और BJP ने भी Arvind Kejriwal पर जमकर हमला बोला था और साफ तौर पर आपको बता दें कि ये सारी चीज़ें जो है देखने के लिए मिली थी। अब ऐसे में आपको बता दें कि अब ये नया मामला सामने आया है। अब इस मामले में Arvind Kejriwal की मुश्किलें और बढ़ने वाली है, क्योंकि लगातार उनकी सरकार और उनके नेता, मंत्री, विधायकों पर भ्रष्टाचार के मामले सामने आ रहे हैं और इसी बीच अब ये Delhi LG ने बड़ा एक्शन लेते हुए उनकी मुश्किलें और भी ज़्यादा बढ़ा दी है। साफ तौर पर Delhi LG का ये एक्शन उनके लिए सिर्फ और सिर्फ मुश्किलें बढ़ाने वाला ही है। बता दें कि दिल्ली की aam aadmi party की जो सरकार है, उपराज्यपाल के बीच जिस तरीके से एक डिस्टेंस क्रिएट हो चुका है, तो अब शराब नीति घोटाले के बाद, बस खरीद घोटाले के बाद सरकारी स्कूलों में गेस्ट टीचर्स की नियुक्ति भी सवालों के जांच के घेरे में आ चुकी है और अब इस पूरे मामले पर एक्शन जो है उपराज्यपाल की तरफ से ले लिया गया है। उन्होंने Arvind Kejriwal की अगुवाई वाली aam aadmi party सरकार द्वारा संचालित स्कूलों में गेस्ट टीचर्स की नियुक्ति में अनियमितताओं और फर्जी शिक्षकों के वेतन भुगतान, धन के गबन के आरोप की विभागीय जांच के आदेश दे दिए गए हैं और ये आने वाले वक्त के साथ स्पष्ट होगा कि इस जांच में क्या कुछ निकल कर सामने आता है। फिलहाल के लिए हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया है और इस पूरे मामले पर आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।